Hello friends, education lover YouTube channel में आपका हार्दिक अभिनंदन है। मैं राहुल मिश्रा आप सबके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ एक और नई वैकेंसी, जो कि वैकेंसी निकल के आई है भारतीय थल सेना के अंतर्गत। जी हाँ फ्रेंड्स, भारतीय थल सेना के वेस्टर्न कमांड के अंतर्गत एक नई वैकेंसी निकल के आई है, जिसके रिगार्डिंग सभी 10th पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जिसका एप्लीकेशन चार्ज बिल्कुल जीरो रुपये रखा गया है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग क्यों ना करते हो। तो फ्रेंड्स, क्या है पूरी प्रक्रिया, कब से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होंगे, क्या इसकी लास्ट डेट रहेगी, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और मांगा गया है और कितने पोस्ट वैकेंसी आई है, इन सारी बातों को जानने के लिए वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिए और किसी भी सरकारी वैकेंसी से जुड़ी पल पल की अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। तो फ्रेंड्स, यह देखिए आपके एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ का पेज नंबर 26 है, जो कि 14 से 20 मई वाले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ जो कि आज ही पब्लिक हुई है, इसका पेज नंबर 26 पे आपको दिख पा रहा है यहाँ पे कि direct recruitment of civilian group C headquarter western command, यानी कि वेस्टर्न कमांड के अंतर्गत एक वैकेंसी निकल के आई है इंडियन आर्मी के तहत। अगर आपके पास एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ यानी कि रोजगार समाचार है इंग्लिश में, तो उसका 26 नंबर पेज निकाल के आप खुद देख सकते हैं। तो इसमें क्या दे रखा है, तो इसमें आपको दे रखा है कि application from eligible Indian citizen are invited for the post as indicates below, यानी कि बहुत सारी पोस्ट वैकेंसी आई है, उसके रिगार्डिंग आपसे इसके रिगार्डिंग फॉर्म मांगी गई है। ठीक है, यहाँ पे आपका है कि application form as duly completed all aspect along with all requisite document duly self attested should be M H Jalandhar cantt within 45 days, यानी 45 days from the date of publication of the advertisement in the employment news. ठीक है, यानी कि आपको यहाँ पे क्या रहा है कि आपका जो अप्लाई है फॉर्म का वो आज से ही स्टार्ट हो चुका है, यानी कि जिस दिन या एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में आपकी यह वैकेंसी पब्लिक की जाएगी उससे लेकर 45 दिन तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो अप्लाई मोड होने वाला है या ऑफलाइन मोड होने वाला है, और यह आपके ऑफलाइन मोड से अप्लाई होगा, जिसको आप इसके जो जालंधर कैंट पे है आपका एड्रेस दिया है वहाँ पे इसको भेज सकते हैं। अब आइए मैं आपको बताता हूँ कि किस किस पोस्ट पे वैकेंसी आई है। तो यहाँ पे आपका पोस्ट नंबर 1 में है बार्बर, यानी कि हजाम की पोस्ट पे वैकेंसी आई है। कुल 2 वैकेंसी है और दोनों अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है। इनमें जो सबसे बेस्ट पोस्ट पोस्ट लगा मुझे चौकीदार का लगा। ठीक है, चौकीदार का पोस्ट है जिसमें कुल 11 पोस्ट वैकेंसी है, 8 अनरिजर्व के लिए है, एससी के लिए 1 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 2 पोस्ट रखी गई है इसमें। ठीक है, और इसके लिए 18 से 25 साल का एज रखा गया है सब कुछ के लिए जितनी भी वैकेंसी है। और इसके लिए भी 10th पास मांगा गया है, और जो बार्बर की पोस्ट है उसके लिए 10th पास मांगा गया है, और अपने ट्रेड में 1 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, यानी कि आपको हेयर वेयर कट करने का 1 साल का एक्सपीरियंस हो। उसके अलावा जो वैकेंसी है यह कुक की वैकेंसी है। कुक में 4 पोस्ट पे वैकेंसी निकल के आई है, जो अनरिजर्व के लिए 2 पोस्ट है, एक है आपके ई डब्ल्यू एस के लिए और एक है आपके ओ बी सी के लिए, ठीक है। और इसके लिए भी जो है आपके 10th पास मांगा गया है और उसमें नॉलेज मांगा गया है आपको कुकिंग का, ठीक है। कुकिंग का नॉलेज 18 से 25 साल एज होनी चाहिए। स्टैटिकल असिस्टेंट का केवल एक पोस्ट है और सब केवल अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है। इसके लिए degree from recognised university with economics, यानी इकोनॉमिक्स से आप ऑनर्स किए हैं, ग्रेजुएशन किए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और साथ ही आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा ट्रेड्समैन मेल, मेल ट्रेड्समैन यह भी बहुत अच्छी पोस्ट है, इसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मेन ट्रेड्समैन का पोस्ट है जिसके लिए कुल 8 वैकेंसी है। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 5, ओबीसी के लिए ए, सॉरी एससी के लिए 1, एसटी के लिए 1, ओबीसी के लिए 1, ठीक है। यहाँ पे वैकेंसी दी गई है। इसके लिए भी आपको 10th पास चाहिए, आपके बस केवल 10th पास चाहिए और आपको ट्रेड में आपको इसमें एक्सपीरियंस है। ट्रेड का मतलब नॉलेज होना चाहिए, बस इत, इतना ही। और वाशरमैन के लिए कुल 12 पोस्ट है, यानी धोबी के लिए कुल 12 पोस्ट है, 9 आपके अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, एक S T S C O B C के लिए। इसमें भी 10th पास मांगा गया है। और आपका able to wash military civilian clothes, और आपको कपड़ा धोना आना चाहिए ऑफिसर्स की, ठीक है। सफाई वाला के लिए 27 पोस्ट है, 15 अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, 4 आपके एस टी के लिए, 4 एस सी और ओ बी सी के लिए है, ठीक है, सॉरी 4 ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए है। इसमें भी आपको 10th पास होना चाहिए, बस आपको 10th पास होना चाहिए। ये सारी आपकी पोस्ट की डिटेल हो गई, कैसे कैसे पोस्ट है। और इसके अप्लाई जो है आज ही से स्टार्ट हो चुके हैं और आपको अप्लाई करना है किस एड्रेस पे, यहाँ पर आपका इंस्ट्रक्शन है एम एच जालंधर कांट। यहाँ पर मैं इसको आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप इसको अच्छे से पढ़ लेना। मैंने आपको वैकेंसी की सारी डिटेल बताई और साथ ही मैंने आपको बताया कि किस कैटेगरी में कितनी पोस्टें वैकेंसी आई है, ठीक है। और आपको जो इसको अप्लाई करना है, यह आपका एड्रेस रहा। The above mention trades for the units पर the post remark those units, यह जो आपका यूनिट पर यहाँ पे भेजना है आपको, ठीक है। और उसके बाद आपका जो होगा एडमिट कार्ड इशू होगा, वो सारे कुछ आ जाएंगे, इसको मैं टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा। फिर आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है, एग्ज़ाम आपका होगा, यहाँ पर भी आपका एड्रेस दिया है, देखिए the application should be address to the command military hospital Jalandhar का, ये आपका प्रॉपर एड्रेस है, इस पर आपको भेज देना है, ठीक है। और इसका जो एग्ज़ाम होगा उसमें आपके जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, इंग्लिश के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के और मैथ के पचास पच्चीस क्वेश्चन पचास मार्क पच्चीस मार्क्स के, यानी कि 2 घंटे का समय दिया जाएगा। कुल आपके बात करें तो आपके होंगे 150 नंबर के एग्जाम होंगे, ठीक है। और आपको इसमें कट ऑफ पार करना होगा। तो फ्रेंड्स यह थी पूरी जानकारी जो कि मैं आपको दे पाया। उम्मीद करता हूँ कि आप सारे कुछ को समझ गए होंगे। तो फ्रेंड्स अब मिलते हैं अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी सरकारी वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।